जय श्री कृष्ण, जय श्री राधे। प्यारे मित्रों, कैसे हैं आप? ठाकुर से प्रार्थना कि आप सभी स्वस्थ होंगे। आइए, आज का वीडियो बड़ा उत्तम है और आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हम लोग घर में मोर पंख लगाते हैं तो मोर पंख कहाँ लगाना चाहिए, उसका क्या फल है, क्या वो ग्रह शांत भी करता है। सभी जानते हैं कि भगवान श्री कृष्ण ने सम्मान दिया इस पक्षी को और उसका पंख जो है भगवान ने अपने मस्तक पर धारण कर लिया। कथा तो ये भी आती है, श्री धाम वृंदावन में भगवान जो है एक मयूर के पीछे भागे और वो मयूर जो है भगवान को दौड़ाता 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 बरसाने तक ले गया। वहाँ ठाकुर की प्रिया श्री राधा रानी, राधा रानी से मिलन जो है ठाकुर जी को, ठाकुर जी का इस मोर ने कराया। और जैसे मिलन करवाया तो दोनों के नेत्र मिले और प्रेम में इतना विभोर हो गए कि आंखों से आंसू झरझर बहने लगे हैं राधा कृष्ण के। आज भी श्री धाम वृंदावन में प्रेम सरोवर है, वो याद दिलाता है भगवान की उस दिव्य लीला का जो भगवान ने मयूर के पीछे, मोर के पीछे भाग करके राधा से मिलन किया। प्यारे मित्रों, कृष्ण और राधा का मिलन देख करके वो मोर जो है अपने सारे पंखों को फैला करके नृत्य करने लगा। ऐसा नृत्य किया कि भगवान भी मोर बन करके राधा के सामने नृत्य करने लगे। आज भी बरसाने में मोर कुटी है। आज भी श्री धाम वृंदावन में एक साक्षात ठाकुर जी का विग्रह है, श्री मोर बिहारी जी। मेरे ठाकुर जी के प्रेमी भक्त यदि वहाँ पर गए हों, उन्होंने अवश्य दर्शन किया होगा मेरे मोर बिहारी जी। आज उसी मोर से संबंधित मैं आपको बड़ा सुंदर सा उपाय बताऊंगा जो आपके घर में हर प्रकार से सुख शांति लेकर के आएगा। प्यारे मित्रों, आप मयूर पंख का ये उपाय जो अवश्य करें। जब भगवान श्री कृष्ण ने सम्मान दिया इस मयूर को नृत्य करते हुए, जब मयूर का एक पंख गिरा तो भगवान ने भी नृत्य करते हुए उस पंख को उठाया और अपने मुकुट में धारण कर लिया।
जो भगवान को याद करता है, जो उनसे प्रेम करता है, भगवान उनको अपने मस्तक पर धारण कर लेते हैं। अभी बड़ा दिव्य भाव ब्रज का भाव रहा है। जब मैं श्रीमद् भागवत की कथा करता हूँ तो ठाकुर जी के प्रेम में विभोर होकर के हम उन भावों को सुनाया करते हैं। भारत के कोने कोने में मैंने श्रीमद् भागवत की कथा की और सन 2018 में मैं वैंकूवर, टोरंटो, कनाडा भी ठाकुर जी की कृपा से, उनके आशीर्वाद से वहाँ हो करके आया हूँ। वहाँ का प्यार, वहाँ के लोगों की भक्ति भगवान श्री कृष्ण में बहुत अधिक है। उनके प्यार को देख करके मेरा मन जो है बड़ा हर्षित हुआ और आज भी मैं उन पलों को याद करता हूँ। प्यारे मित्रों, मयूर का पंख घर में रखने से, घर में लगाने से सारे के सारे वास्तु दोष जो हैं शीघ्र ही नष्ट हो जाते हैं। यदि किसी के ऊपर राहु की दशा चल रही हो, इस राहु की दशा को केवल ये मयूर पंख ही दूर कर देता है। लेकिन हमको इसको लगाना कैसे है, कैसे इस्तेमाल करना है, वो मैं आप आज आपको बताता हूँ। देखिए, बेडरूम में, अपने बेडरूम में पूर्व दिशा या दक्षिण दिशा की ओर यदि मोर पंख लगाएंगे तो आपके जितने भी रुके हुए कार्य हैं, चाहे वो व्यापार से संबंधित हों, चाहे वो घर से संबंधित हों, चाहे वो आपके ऑफिस से संबंधित हों, आपके जितने भी रुके हुए कार्य हैं वो सारे के सारे कार्य आपके अवश्य पूरे होंगे यदि आप अपने बेडरूम में पूर्व दिशा और दक्षिण दिशा में इस मोर के पंख को आप लगाते हैं। प्यारे मित्रों, यदि आप अपने पूर्व दिशा में दुकान के या मकान के पूर्व दिशा में या दक्षिण दिशा में मोर पंख को लगाते हैं तो आपके पैसे की तंगी एकदम ख़त्म हो जाएगी। व्यापार में अपनी दुकान पर यदि आप पूर्व दिशा की ओर या दक्षिण दिशा की ओर मोर का पंख लगाते हैं तो आपकी पैसे की समस्या जो है धीरे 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 समय लगेगा, लेकिन वो एक न एक दिन शांत हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी बिल्कुल। और प्यारे मित्रों, किसी परिवार में, किसी घर में यदि वास्तु दोष हो, क्योंकि वास्तु देवता का दोष जो है ये बड़ा कष्ट देता है। यदि किसी मकान में वास्तु का दोष होता है तो उस परिवार में रहने वालों के विचार आपस में नहीं मिलते, कोई ना कोई रोग लगा रहता है, धन आता है और सारा का सारा चला जाता है, आपस में तनाव रहता है, टेंशन रहती है, कोई ना कोई बाधा परेशानी आपस में लगी रहती है।
संतानें अपने माता पिता का कहना नहीं मानती, अपने बड़े बुजुर्गों का सम्मान नहीं करती, यदि किसी परिवार में वास्तु का दोष हो। यदि किसी परिवार में वास्तु का दोष है, उसके एक बड़ा सुंदर उपाय मैं बताता हूँ। आप अपने घर के मेन गेट पर मोर पंख लगाएं और उन्हीं मोर पंखों के नीचे भगवान गणेश जी की मूर्ति या प्रतिमा को लगाएं। यदि आप ये उपाय करेंगे तो धीरे धीरे आपके परिवार में जितना भी वास्तु दोष है वो एक न एक दिन ख़त्म हो जाएगा। आप स्वयं अनुभव करेंगे कि जो संतानें कल तक बैर विरोध करती थी, जिनका स्वभाव बड़ा गुस्से वाला हुआ करता था बच्चों का, वो धीरे धीरे चार या पाँच महीनों में एकदम से उनका व्यवहार में परिवर्तन आना शुरू हो जाएगा। क्यों? क्योंकि घर के मेन गेट पर मोर पंख के नीचे गणेश जी की प्रतिमा या फोटो लगाने से वहाँ का वास्तु दोष जो है ख़त्म हो जाता है। यदि आपको कोई परेशानी है, आपका काल सर्प योग है या आपका विषकन्या योग है, तो वो बहनें और वो भाई जिनके यहाँ काल सर्प योग है और वो बहनें जिनकी कुंडली में विषकन्या योग है, यदि वो अपनी जेब में, अपने पर्स में, अपने बटुए में मोर पंख को रखते हैं तो उनका ये दोष जो है अवश्य नष्ट हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा एक न एक दिन। प्यारे मित्रों, आप ऐसा मत समझें कि वो दोष एक ही दिन में ख़त्म हो जाए। नहीं, एक दिन में ख़त्म नहीं होगा। हमारे पास आते हैं, मैसेज आते हैं, बोले महाराज जी, फ़ोन भी करते हैं लोग दूर दूर से, बोले महाराज जी हमने ये उपाय किया लेकिन कोई असर नहीं हुआ। प्यारे मित्रों, धैर्य धैर्य धारण करते हुए यदि आप मेरे उपाय करेंगे तो आपको अवश्य फल मिलेगा। धैर्य को धारण करते हुए आप ये उपाय करें तो ये मोर पंख जो है आपके घर में हर प्रकार से सुख संपदा लेकर के अवश्य आएगा। प्यारे मित्रों, आपको वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगे तो आप अपने मित्रों को शेयर करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि मेरी नई नई वीडियोस जो है आपको जब मैं डालूं तो आपको मिलती रहे और अपने मित्रों को भी इसकी जानकारी अवश्य दें। जय श्री राधे, जय श्री कृष्ण। प्यारे मित्रों, दीपावली के बाद एक या दो दिन के बाद मैं यूट्यूब पर लाइव आऊँगा और इसके लिए मैं आपको सूचित भी करूँगा कि मैं इतने बजे से इतने बजे तक लाइव रहूँगा। यदि आप में से कोई प्रश्न पूछना चाहते हैं, क्योंकि इससे पहले मैंने संतान के ऊपर कुछ वीडियोस डाले, कुछ बहनों माताओं के भाइयों के कुछ प्रश्न हैं वो मुझसे बार बार करते हैं। आप लाइव वीडियोस में मुझसे प्रश्न करेंगे तो मैं आपके प्रश्नों का हाथों हाथ जवाब दूंगा।
आप प्रतीक्षा करें, आप धैर्य रखें। ठाकुर जी, मेरे बांके बिहारी राधा रानी जी आपके सारे कार्य करेंगे, लेकिन आप धैर्य को धारण करें। जय श्री राधे, जय श्री कृष्ण। मैं पंडित anil kodand, जय श्री कृष्ण।